Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, anatomy physiology के सभी टॉपिक को मैं क्लियर कर रही हूँ। जैसा कि मैं आज ग्रंथि यानी gland क्या है इसके बारे में बताऊंगी। जैसा कि दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग TGT, PGT, KVS, NVS, LT का, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, 100 से ज़्यादा वीडियोज प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज के बनाए गए हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट है, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के टॉपिक यानी कि ग्रंथि क्या होती है इसके बारे में जानते हैं। जैसे कि दोस्तों, ग्रंथि यानी gland यह क्या है? यह शरीर में उपस्थित छोटे-छोटे थैले होते हैं जिसमें हार्मोन्स या एंजाइम भरे रहते हैं। इसी दोनों के स्टोरेज को ग्रंथि या gland बोलते हैं। ये ग्रंथियां तीन प्रकार की होती हैं। अंतःस्रावी यानी एंडोक्राइन gland, जिसे नलिका विहीन gland भी बोला जाता है, और दूसरा बाह्यस्रावी यानी Exocrine gland, जिसे नलिका युक्त ग्रंथि भी बोला जाता है। तीसरा मिश्रित gland, जिसे mixedglands भी बोला जाता है। अंतःस्रावी ग्रंथि यानी Endocrine gland, जिसे नलिका विहीन ग्रंथि बोला जाता है, ये hormone स्रावित करते हैं। ये क्या स्रावित करते हैं? hormone स्रावित करते हैं। और hormone का अर्थ होता है उत्तेजित करना। और हार्मोन्स जो है वृद्धि एवं विकास में सहायक होता है, हमारे शरीर की वृद्धि एवं विकास में, लैंगिक लक्षण में और शारीरिक संतुलन बनाए रखने में। hormone शब्द का सब सर्वप्रथम प्रयोग बेलिस और स्टार्लिंग दो वैज्ञानिकों ने किया था। एंड, एंड दोस्तों, इसको नलिका विहीन या अंतःस्रावी या एंडोक्राइन ग्रंथि क्यों बोलते हैं? क्योंकि यह ब्लड के संपर्क में रहता है, इसमें वाहिकाएं नहीं होती हैं। यह हार्मोन्स को सीधे ही रुधिर में छोड़ती है। यानी कि ये जो ग्रंथियां होती है ये हार्मोन्स को नली द्वारा न ले जाकर के सीधे रक्त में ले जाकर छोड़ती है, इसमें कोई नली नहीं होती, इसीलिए इसको नलिका विहीन या एंडोक्राइन या अंतःस्रावी ग्रंथि बोलते हैं। इसके अंतर्गत कौन-कौन सी ग्रंथियां आती है दोस्तों नलिका विहीन अंतःस्रावी ग्रंथि के अंतर्गत? हाइपोथैलेमस, ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि। दोस्तों हाइपोथैलेमस और पीयूष दोनों हमारे मस्तिष्क में पाए जाते हैं। एंड पिनियल ग्रंथि जो हमारे माथे पे पाया जाता है। एंड थायराइड ग्रंथि जो हमारे गले में पाया जाता है। एंड पैराथायराइड ग्रंथि जो हमारे थायराइड ग्रंथि के पीछे पाया जाता है। एंड थाइमस ग्रंथि जो हमारे वक्ष में पाया जाता है। एंड एड्रिनल ग्रंथि जो हमारे दोनों किडनी के ऊपर पाया जाता है। एंड सातवां सेक्स ग्रंथि। एंड अब बात करते हैं बाह्य स्रावी ग्रंथि यानी नलिका युक्त ग्रंथि जिसे एक्सोक्राइन ग्लैंड बोला जाता है। यह दोस्तों एंजाइम स्रावित करते हैं। यह जो है ब्लड के संपर्क में नहीं होते हैं, ठीक है। ये ब्लड के ये एंजाइम जो है, एंजाइम का जो स्राव होता है वो ब्लड के संपर्क में नहीं आता है, नहीं तो ये खराब हो जाता है। इसीलिए इसमें एक डक्ट यानी नली होती है जो ब्लड के संपर्क से बचाती है। तो बाह्य स्रावी ग्रंथियां एंजाइम स्रावित करती है और ब्लड के संपर्क में नहीं होती हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। इसके अंतर्गत हमारा लीवर आता है यानी यकृत, और लार ग्रंथि, दुग्ध ग्रंथि, स्वेद ग्रंथि, ये सभी आते हैं। एंड नेक्स्ट है मिश्रित ग्रंथि यानी mixedglands, जो हार्मोन्स प्लस एंजाइम दोनों स्रावित करते हैं। और इसके अंतर्गत आग्नाशय आता है मिश्रित ग्रंथि के अंतर्गत। आपको ध्यान में रखना है आग्नाशय यानी पैंक्रियाज जो है मिश्रित ग्रंथि है, वो हार्मोन्स एंड एंजाइम दोनों का स्राव करता है। जैसा कि दोस्तों आग्नाशय जो मिश्रित ग्रंथि है इसके बारे में डिटेल में बता चुकी हूँ, उसको देखने के लिए आप एनाटॉमी और physiology के प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। जैसा कि दोस्तों इससे स्रावित एक सिक्रेटिन होता है, जो सिक्रेटिन स्रावित होकर ग्रहणी में यानी डेडुनम में जाता है, और सबसे पहले खोजा गया हार्मोन्स है सिक्रेटिन, ठीक है। तो सर्वप्रथम खोजा गया हार्मोन्स क्या है? सिक्रेटिन। और हार्मोन शब्द का प्रयोग सबसे पहले कौन किया? स्टार्लिंग ने, ठीक है। और मानव में हार्मोन से संबंधित प्रथम ज्ञात रोग कौन सा है दोस्तों? तो एडिसन रोग है। तो दोस्तों हमने जाना कि ग्लैंड क्या है यानी ग्रंथि क्या है और कितने प्रकार की होती है। तो अंतःस्रावी ग्रंथि के हार्मोन्स स्रावित करती है, बाह्य स्रावी ग्रंथि एंजाइम स्रावित करती है, मिश्रित ग्रंथि हार्मोन्स प्लस एंजाइम तीनों स्रावित करती है। इसके बारे में हमने जाना और उसके अंतर्गत कौन-कौन से ग्रंथियां आती हैं इसके बारे में जाना, और इन सब के बारे में एक-एक करके डिटेल में मैं आगे के वीडियो में बताऊंगी। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी करने के लिए जुड़े रहिए मेरे चैनल पे डेली बेसिस पे। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।